जै मातादी आप सभी का जोती शूर्जा में स्वागत है आज मैं आपको यहाँ जो उपाय बताने जा रही हूँ मैं ये मानती हूँ कि इस उपाय से आपकी इच्छाएं इन नवरात्रों में जरूर पूरी होंगी मा हम सब के द्वार खड़ी है अश्विन मास के शुकल पक्ष को दिन गुरुवार को नवरात्रे प्रारंब हो रहे हैं नवरात्रों के नौ दिनों में मा के नौ रूपों की पूजा की जाती है ये नौ रूप है मा शैल पुत्री, मा ब्रह्म चारिनी, मा चंद्रघंटा, मा मा कूश मांडा, मा सकंध माता, मा कात्याईनी, मा काल रात्री, मा महागौरी, मा सिध्धी दात्री मा हर व्यक्ति की इच्छा पूरी करती है प्रंतु फिर भी कई व्यक्ति ऐसा कहते हैं कि हमें तो इच्छा का फल प्राप्त नहीं हुआ तो ऐसा क्यों होता है और वहीं कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मांगते मां से बाद में हैं और उनकी इच्छाएं पहले ही पूरी हो जाती हैं मां तो एक है सबी बच्चों से बराबर प्यार करने वाली उसको किसी धरम जाती का भेदभाव नहीं वो तो सब को दुआएं देती हैं फिर हमारे साथ ऐसा क्यों होता है कि कभी कभी हमारी मनों कामनाएं हमारी इच्छाएं अधूरी रह जाती हैं तो आज इसी बारे में मैं यहां बात करूंगी देखे यूट्यूब पर बहुत सारी वीडियो ऐसी आपको मिल जाएंगी जिन में बहुत सारे धेरों उपाये बताये होंगे प्रन्तु अगर आप मेरी ये वीडियो देख लेंगे तो मैं गैरंटी करती हूँ कि आपको नवरात्रों की इन नौ दिनों में तो मा शक्ती का रूप भी है यानि के वो सब की इच्छाएं पूरी करेगी मा प्यार साहस शक्ती सब प्रदान करती है ऐसे में मा को अपनी बात मनाने के लिए एक बड़ा प्यारा सो उपाये है मेरे पास आप पहले नवरात्रे के दिन स सुबै नहाद होकर मा की जोज जलाए जो भी आप अपने घर में रिती रिवास पुराने समय से करते आ रहे हैं वैसे ही करें उसमें कोई चेंज करने की जरूरत नहीं है आप एक सफेद कागस ले ले उस पर अपनी इच्छा को जो आप चाहते हैं जैसी भी आपकी इच्छ सब उस पत्र में लिख दे दिल खोल कर उस समय आप ये ना सोचें कि मैं कहीं जादा ना मांग लूँ और कहीं मा नाराज ना हो जाए मा कभी किसी से नाराज नहीं होती इसलिए जो भी दिल में हो सब कुछ लिख दे अगर आप सेहर चाहते हैं तो भी लिख दे कोई बिमार आपने नहीं है, आपने आपने एक पत्र लिखनी है और उस इच्छा को आपने नौ दिन रुजाना लिखना है। यानि के हर सुभे आपने एक नया पत्र लिखना है और वही इच्छा जो आपने पहले पत्र में लिखी है उसी को ही रिपीट करना है और उन सभी पत्रों को इकठा करके आपने रोजाना मा के चर्नों में रख देना है जब नौमा नमरात्रा आजाए तो छोटी करन्याओं को भोजन करवाए और जो चीज आप मा से लेना चाहते है या जो आपने अपने इच्छा कागस पर लिखी है जो आपने पत्र में लिखी है वही इच्छा वैसी ही किसी चीज को छोटे रूप में करन्याओं को भेंट करे जैसे कि अगर आपने कार की इच्छा की है तो छोटी छोटी कारें लाकर आप छोटी कन्याओं को दे और अगर आपने शादी की इच्छा लिखी है तो बिंदिया, चुनरी, चूडियां आदी छोटी कन्याओं को भेंट करे अब नौवे नवरात्रे के साथ आपके पास नौ पत्री कठे हो जाएंगे इन नौ पत्रों को आप अपने बीजे होंगे अगर तो उनके साथ आप इसको पानी में बहा दे अगर जो नहीं भी बीजे तो इन पत्रों को ले जाकर फिर भी आप पानी में बहा सकते हैं आप देखेंगी कि जल्दी ही माता आपकी इच्छा को जरूर पूरा करेगी आप शद्धा से भाव से अगर आपने पत्र लिखे हैं आपकी इच्छा ज़रूर पूरी होगी, विश्वास रखिए, शद्धा से भाव रखिए, माँ आपकी इच्छाओं को ज़रूर पूरा करेगी अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, तो कृपया इसे लाइक, शेयर और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें थेंक यू